थोड़ी देर दी खामुशी तो बाल शनिचर वार नू फिर पाकिस्तान दी तरफों जमुकश्मी दे पॉंच जिले विच कंट्रोल रिखा ओते गोली बारी दी उलंगणा की थे गई पारत दी तरफों भी इस गोली बारी दा टुकवाँ जवाब दता गया है कंट्रोल पारत दी तरफ किसे प्रकार दे जानी नुकसान दी कोई खबर नहीं है जिकरियों गया कि अंतर राष्ट्रिय सरहद उते एक तो नौ अक्तूबर तक हुई गोली बारी विच आठ व्यक्ती मारे गए हन ते नब्बे चक्मी होई हन एना विच तेरा सुरख्या मुलाजम व शामल हन हुन तक सरहद तो ब्याली हजार ते करीब लोग अपने कर छड़ के सुरख्य थामाते शरंड लेंड जा चुके हन सरहद ते करीब 113 पिंड खाली हो चुके हन गौर तलब है के गोली बंदी दी उलंगणा नाल दोहां देशां विचकार बहुत तना पैदा हो गया पाकिस्तान वार वार ऐ दोश ला रहा है के गोली बंदी उलंगणा पारत वलिंग की ती जारी है पाकिस्तां दे आगवङिंद कैना है के पाती गोली बंदी नाल हुण तक 58 पाकिस्तानिया दी मौत हो चुकी है ते करादा नुक्सान होया है ओना ने सरहाद ते चल रही गोली बारी नो एक तरह नाल छोटी लड़ाई दी भी करा दता है सब दिन पूरा फारिंग होती रही है इस फारिंग से हमें बहुत बड़ी तंगी है क्योंकि आज हमारा महीना जो असूज का है छे बहने का इनसान हेवान का गला गास वगरा एक अठा करते हैं लेकन इसमें बड़ी परिश्वनी बड़ी हुई है कि बाहर निकलने से मजबूर हो गए पाकिस्तान की तरफ से यहां हमारे आलाका गूतवड का रिछारी शापूर और य्किरनी में जबदत Fill in फाइरिंग इस तो उसके जवाब में इन्दुस्तान निल्ब की फाइरिंग चोटी किया है तो उसकी सबसे बड़ी प्राक्षान में निक्टे में होगी और समय नियुक्षाल विलकू और उसी सीजन में इसका जमाला जाता है जिसके कारव हम दिदाश परेशान हे ओर जितने लोग पी हैं वो काम कामकार्ज करने के लिए खेतूमे मवेश्य खेतूमे हैं ऑर पाकस्तान की जो है लगातार फारिंग फारिंग और बंपारी जो है लगातार चल रही है खबरांदी दुनिया विचाओ साधे नाल कदे भी किते भी जुड़ो आपा मिलांगे फेस्बुक ते असे दिखांगे यूट्यूब ते सानू फॉलो करो ट्विटर ते खबरांदी चुड़े रहो दिन रात